Banka जिले के भदरिया गाँव में मिले भगवान बुद्ध के अवशेष करीब 2600 वर्ष पुराने हैं। शनिवार को सीएम नीतीश Kumar ने इन अवशेषों को देखा। सीएम ने चांदन नदी की धारा को बदलकर पुरानी धारा में जोड़ने का आदेश दिया है, ताकि जिन जगह पर अवशेष मिले हैं, वहाँ खुदाई की जा सके। उन्होंने जल्द खुदाई करने को भी कहा है। जिले के अमरपुर प्रखंड स्थित भदरिया गाँव में चांदन नदी में मिले भगवान बुद्ध के करीब 2600 साल पुराने अवशेषों का शनिवार को मुख्यमंत्री नीतीश Kumar ने अवलोकन किया। करीब 45 मिनट तक सीएम ने अधिकारियों से इसके बारे में जानकारी प्राप्त की। सीएम नदी की धारा को बदलकर पुरानी धारा में जोड़ने का आदेश दिया ताकि जिन जगह पर अवशेष मिले हैं, वहाँ जल्द और खुदाई कराई जा सके। मुख्यमंत्री नीतीश Kumar ने बताया कि प्राचीन अवशेष करीब 2600 वर्ष पुराने हैं। ये अनुमान लगाया जा रहा है कि यहाँ और अवशेष मिल सकते हैं, जिससे कई नई जानकारी दुनिया को मिल सकती है। इससे यहाँ पर्यटन की अपार संभावनाएँ होगी। भदरिया को पर्यटन स्थल भी बनाया जाएगा। अधिकारियों के साथ बातचीत में नीतीश Kumar ने कहा कि प्राचीन अवशेषों को देखने से पता चलता है कि यहाँ भगवान बुद्ध का काफी प्रभाव रहा है। वरिष्ठ इतिहासकार राजेंद्र प्रसाद सिंह ने इस पर लिखा है कि आज के भदरिया गाँव का उल्लेख बौद्ध ग्रंथों में भद्दीय गाँव के रूप में है। ये अंगुत्तर निकाय में इसका उल्लेख मिलता है। भद्दीय गाँव का उल्लेख डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर, राहुल सांकृत्यायन और हवलदार त्रिपाठी ने किया है। कभी गौतम बुद्ध वैशाली से चारिका करते हुए लगभग 1200 भिक्षुओं के साथ भद्दीय गाँव पधारे थे। तब भद्दीय गाँव के एक बड़े श्रेष्ठी मेंढक हुआ करते थे। मेंढक ने अपनी पोती विशाखा को बुद्ध के सत्कार में अगवानी के लिए भेजा था, जिन्हें मिगार माता विशाखा कहा जाता है। चांदन नदी की धारा में प्राचीन भवन के अवशेष मिले हैं। कई कमरे दिख रहे हैं। ईंटें हाथ से थाप कर बनाई गई है।